हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rekha and welcome back to Rekha ki duniya. तो आज का ब्लॉग बहुत ख़ास है, सुख दुख पूजा हर चीज़ इसमें मिला हुआ है। तो आज की ब्लॉग में आपको देखने के लिए मिलेगा सप्तमी की पूजा से लेके नवमी तक की पूजा, क्योंकि इस बीच में कुछ ऐसा अनहैपनिंग हुआ कि मैं अपना ब्लॉग डाल ही नहीं पा रही थी और अच्छा नहीं लग रहा था कुछ, तो और डालना तो छोड़ो, मैं बना भी नहीं पा रही थी सही से। तो बस आप लोग ब्लॉग में बने रहो और एंड तक देखो, बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें देखने के लिए मिलने वाली है। साथ ही Chandani Chowk का मार्केट भी आपको इस ब्लॉग में देखने के लिए मिलने वाला है। तो ब्लॉग की शुरुआत हो रही है सा, सात सप्तमी पूजा से। और ये देखिए सुबह का दृश्य, Akhand jyot जल रहा था और पूजा की तैयारियां मैंने सारी कर दी थी। और अब देखिए अब पूजा कंप्लीट हो चुका है। मैंने पूजा का कुछ ऐसा शूट नहीं किया था, तो आप लोग भी दर्शन कर लीजिए माता रानी के। और उसके बाद में सप्तमी को मेरा फास्ट था, तो मैंने फटाफट से
तो ये बन रहा है व्रत का खाना और मैं बना रही हूँ पनीर की सब्जी। तो बस इसमें जीरा टमाटर डाल दिया है और थोड़े से बेसिक मसाले जैसे हल्दी, लाल मिर्च, लाल मिर्च नहीं कश्मीरी लाल मिर्च और काली मिर्च और जीरा पाउडर। अगर आप इसमें से कुछ नहीं खाते हैं तो आप ना डालें, और टमाटर की जगह ना आप नींबू डाल के भी बनाएंगे तो ये खाने में टेस्टी लगेगा। इसको खाने के लिए कोई रोटी वोटी की जरूरत नहीं है। आप इसको देखिए, मैंने ऐसे कट किया है मोटे मोटे टुकड़ों में और इसको ऐसे ही खा सकते हैं। इसको सूखा सूखा टिक्का टाइप का मैं बना रही हूँ। साथ में मैंने भून लिया है मूंगफली और मखाने। इधर मैंने गरम किया है पानी हल्दी डाल के गार्गल करने के लिए, क्योंकि खांसी में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है मुझे, तो इसलिए ये मैंने शुरू किया है करना। कल रात से जब करना शुरू किया ना तो मुझे बहुत अच्छा फील हुआ है। तो मैंने दिन में ही काम काम मतलब खाना बनाना इसलिए शुरू कर दिया है कि आज एक बहुत बैड न्यूज मिला है मुझे। एक मामा जी हैं, थोड़े दूर के रिश्ते में आएंगे मेरे मेरे मामा जी के साला हैं और उनकी डेथ हो गई है, तो आज मुझे हो सकता है कि वहाँ जाना पड़ेगा शाम तक। तो इसलिए मैं सोच रही हूँ कि सारा चीज़ बना बना के रख लूँ, तो अगर मैं जाती हूँ तो अपना फलाहार करके चली जाऊंगी और नहीं तो फिर मैं वहाँ से आने के बाद फलाहार कर लूँगी। तो अभी सफदरजंग हॉस्पिटल में हैं वो लोग, तो अभी मैं कॉल करूंगी, कॉल करके पता करूंगी। आज बिल्कुल भी कुछ अच्छा मन नहीं कर रहा था, मैंने खुद से पाठ भी नहीं किया, आज मैंने पाठ चला दिया है और मैं सुन रही हूँ पाठ को क्योंकि पढ़ने का मन ही नहीं कर रहा। और आप देख पा रहे होंगे कि आज बिल्कुल मैं तैयार भी नहीं हुई हूँ, बस ये ब्लू साड़ी पहनी है क्योंकि आज माता रानी का जो दिन है उसमें ब्लू साड़ी पहनना था। तो बस आज बहुत ज़्यादा ब्लॉग भी मैंने नहीं बनाया है, ना पूजा के टाइम बनाया ना और कुछ। बाकी जो काम है डेली रूटीन का वो मैं कर रही हूँ। मुझे लगता है कि दो ढाई बजे तक मैं निकल जाऊंगी। तो अब देखिए आप लोग कैसा होता है क्या होता है, मैं आप लोगों के साथ सब कुछ शेयर करूंगी। ठीक है, मैं इसको कुछ इस तरह का ही रखने वाली हूँ ताकि अगर मैं चाहूँ तो इसको रोटी के साथ भी खा सकूँ, मतलब कुट्टू के आटे की रोटी के साथ, या फिर चावल अगर खाना हो तो समा के चावल के साथ इसको खा सकते हैं। तो ये थोड़ा सा ऐसे ही लटपटा सा मैंने बना दिया। बहुत आसान रेसिपी है, दस मिनट में बनके रेडी हो जाती है। और व्रत में एक्चुअली आलू खाने से मैं बच रही हूँ क्योंकि थोड़ा शुगर हाई चल रहा है, तो आलू के जगह पे अगर इस तरह से इसको खा लूंगी तो ये मुझे नुकसान नहीं करेगा। इसलिए मैंने अपने लिए ये ऑप्शन निकाला कि मैं यही खा लेती हूँ तो बेटर रहेगा। तो कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर।
तो ये देखिए तैयार हो गया है मेरा खाना और मैं निकल गई हूँ वैशाली के लिए और अभी मैं वैशाली पहुँच गई हूँ।
तो हम अभी वैशाली जा रहे हैं और घर में किसी की डेथ हुई है। बॉडी लेके तो वो लोग जा चुके हैं, पर उनकी वाइफ भी वेंटिलेटर पे है, तो सिचुएशन बहुत ख़राब है। अभी मैं जा रही हूँ उनसे जाके मिल के आती हूँ, क्योंकि मैं यहाँ ऑलमोस्ट वैशाली पहुँच गई थी तो मुझे पता चला कि वो लोग लेकर के घाट पे जा चुके हैं। तो बस बहुत बुरा लग रहा है। आप खुद सोचिए ना, उनकी पत्नी को पता भी नहीं है कि उनके पति चले गए। आज एकदम अच्छा नहीं लग रहा है, पता नहीं क्यों। चलिए जाते हैं हॉस्पिटल, जाके मिलेंगे उनसे फिर।
फिर मैं हॉस्पिटल से निकल गई और वहाँ पे कुछ शूट करने लायक था नहीं उन लोगों के साथ में। नेहा बहुत रो रही थी, तो बस वहाँ से मैं निकली और रात हो गई थी, मेट्रो के लिए जा रही थी। और ये देखिए, ये जो रेडिसन ब्लू देख रहे हो ना, ये ये देखते ही ना मेरा कलेजा फट गया। भैया भाभी से फर्स्ट टाइम मैं यहीं पे मिली थी। और आप लोगों को याद होगा रक्षाबंधन में मैं रो रही थी कि मेरे भैया के लिए प्रे करो, मेरे भैया उसी टाइम चले गए, तो वहीं मिली थी पहली बार। उसके बाद मैं मेट्रो आई, मेट्रो आने के बाद मैं वहाँ से फिर घर आई। तो आप लोग ब्लॉग में बने रहिए, आगे बहुत कुछ देखने के लिए मिलने वाला है आप लोगों को, क्योंकि नेक्स्ट डे मैं गई हूँ Chandani chowk और वहाँ पे सूट और साड़ियों की होलसेल मार्केट में गई थी, तो वो भी आपको दिखाऊंगी।
हॉस्पिटल से निकल के आई हूँ, अच्छा नहीं लग रहा है। नेहा रोने लगी तो और भी बहुत बुरा लगा। माता रानी बस उसकी मम्मी को वापस ला दे घर। आप लोग भी दुआ कीजिए। आज जब रेडिसन ब्लू के पास से गुजर रही थी तो भी बहुत सारी यादें सामने आ गई, जब भैया भाभी से पहली बार वहीं पे मिली थी। आज भैया भी इस दुनिया से चले गए हैं, तो बस भगवान से यही दुआ है कि नेहा की मम्मी वापस आ जाए। पता है क्या, भगवान ऐसा दिन किसी को ना दिखाए। तो एक अभी पिता का अंतिम संस्कार हुआ नहीं है, माता वेंटिलेटर पे पड़ी हुई है। बच्चे की क्या हालत ऐसे में होती है ना, ये समझ पाना बहुत मुश्किल है और बहुत बुरा लग रहा है सच बोलो तो सही मायने में। जा रहे हैं घर के तरफ और अभी बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा दूर आई हुई हूँ घर से, द्वारका जाना है मुझे और दो घंटे तो कहीं नहीं जाते, दो घंटे तो लगेंगे ही लगेंगे। चलिए बने रहिए आप लोग, घर जाते हैं तो आप लोग उससे बात करते हैं फिर।
तो ये हम आ गए Chandani chowk और अभी आप जो देख रहे थे वो है परफ्यूम की शॉप और वहाँ पे आपको बड़े बड़े ब्रांड की कॉपी मिल जाएगी। तो <clears throat> वहाँ से गुची फ्लोरा भी लेके आ सकते हो आप। और उसके बाद में मैं आ गई थी नई सड़क, और नई सड़क से पहले आपने लहंगे की शॉपिंग देखी थी, सेम उसी शॉप से अभी हम साड़ियाँ देख रहे हैं। तो आप लोग भी देखिए और आना हो तो गुप्ता साड़ीज़ पे आप लोग आ सकते हैं होलसेल रेट पे।
और अभी फेस्टिवल है तो बहुत ही सुंदर सुंदर कलेक्शन आया हुआ है, तो आप लोग वहाँ जाके ले सकते हैं। और ये देखिए, ये मैंने एक साड़ी वहाँ पे ट्राई करके देखी थी, तो कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे लाइट थोड़ी अलग है तो इस वजह से साड़ी का ग्रेस उतने अच्छे से आ नहीं रहा है, अदरवाइज़ ये साड़ी बहुत ही प्रिटी है। और साथ में ये साड़ी ये साड़ी इतनी अच्छी थी कि मैं कंफ्यूजन में थी, मैं लूँ ना लूँ लूँ ना लूँ, और इसी कंफ्यूजन में मैं रह ही गई। फाइनली मैं नहीं ही लिया मैंने, लेकिन साड़ी सच में बहुत प्रिटी थी। और आप लोग देखो, गुप्ता साड़ीज़ पे ना आपको वो साड़ियाँ मिलेगी जो अभी ट्रेंड में चल रही है, जो नई आई हैं पुरानी चीज़ों के साथ साथ, क्योंकि ये होलसेल है। यहाँ पे ना सारी पैकिंग होती रहती है बाहर भेजने के लिए। और उसके बाद देखिए एक साड़ी और मैं आपको दिखा रही हूँ, ये साड़ी ये साड़ी हम लोगों को इतनी पसंद आई, इसको हमने रखवा दिया because ये बहुत प्रिटी साड़ी थी। तो बस वहाँ से परचेज़ करने के बाद हम लोग निकल गए सूट के लिए। और शॉप बहुत अच्छी थी, पूरा होलसेल का था। और ये देखिए सबसे पहले उन्होंने लिख रखा है फिक्स प्राइस। और यहाँ हम लोगों को लेकर के आए थे सूबेदार जी, और यहाँ पे बहुत प्रिटी प्रिटी सूट्स देखने के लिए मिला। यहाँ पे भी ना एकदम लेटेस्ट कलेक्शन मिल रहा था, पुराने वाले जो कलेक्शन थे उसके जगह पे नए कलेक्शन थे हमको देखने के लिए। मैं बहुत प्रिटी सूट है, ये देखिए ये मरून सूट कितना प्रिटी है। और उसके साथ में इसका ब्लैक कलर भी था जो कि बहुत प्यारा लग रहा था। हम लोगों ने यहाँ से छः सात सूट लिया, बहुत प्रिटी था सब। देखिए सारे कलेक्शन ना आपको बिल्कुल डिफरेंट दिखेंगे। ये देखिए, तो आप देखेंगे ना बहुत ही अच्छे सूट्स थे यहाँ पे। और जब भी चाहे आप लोग यहाँ आकर के शॉपिंग कर सकते हैं। अगर आप लोग कहें तो मैं कमेंट सेक्शन में इसका एड्रेस भी आप लोगों को लगा दूंगी। तो आप लोगों को सूट कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और रेंज भी बहुत ज़्यादा हाई नहीं था, ये सब अच्छी क्वालिटी के बढ़िया वाले सूट थे, प्योर कॉटन वाले सूट थे। और ये सब सूट जो है वो हम लोगों को पड़ा है नाइन फिफ्टी के रेंज में। और उसके बाद में कुछ सूट्स जो थे वो सेवन फिफ्टी के रेंज में थे। और मैं आपको बताऊं, ये जो अभी सूट ओपन कर रहा है ना, ये सेवन फिफ्टी के रेंज में है और कॉटन दुपट्टे के साथ ये सूट है। मैं हम लोग एक्चुअली कॉटन ही देख रहे थे डेली यूज़ के लिए, घर में पहनने के लिए। और आप इसका ना दुपट्टा जब देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। कॉटन दुपट्टे के साथ में इतना लंबा चौड़ा दुपट्टा। ये देखिए, ये सूट जो ओपन हो रहा है ना, इसी का एक कलर हम लोगों ने लिया था। और ये देखिए इसका दुपट्टा कितना प्रिटी लग रहा है।
मुझे स्पेशली कॉटन दुपट्टे के साथ सूट बहुत पसंद आता है और ये सूट मुझे बहुत पसंद आया। और सच बोलूँ तो जब मैं अभी वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, तब मुझे लग रहा है ये सूट मैंने क्यों नहीं लिया, ये मुझे लेना चाहिए था। तो <laughs> हमने ये पिंक वाला पीस लिया था। और इसका भी देखिए, इसको ओपन करते ही ना जैसे दुपट्टा ओपन हुआ था और हम लोगों ने बोला था कि हाँ ये पसंद है, इसको साइड करो, एकदम उसी टाइम हमने इसको साइड करवा लिया था, इतना प्रिटी लग रहा था। इसका मरून और ब्लैक दोनों लिया हमने, बहुत प्रिटी था ये सूट। ये देखिए इसका दुपट्टा, तो मसलिन का दुपट्टा है और बहुत प्रिटी है सूट। रीजनेबल शॉप है। और आपको सबसे बड़ी बात है कि अभी आप एक चीज़ देखेंगे ना कि मैं जिन शॉप्स में गई हूँ वहाँ पे रश नहीं है। तो वो रश इसलिए नहीं है क्योंकि वहाँ पे ना सब लोग होलसेल में बेचते हैं। तो आप लोगों को क्या लगता है मैंने कौन सा सूट लिया होगा? अगर आप बता सकते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइए कि मैंने कौन सा सूट लिया होगा। ये मरून सूट भी बहुत प्रिटी था, इसका ब्लैक कलर अभी आप लोगों ने देखा है, उसी का ये मरून कलर है। देखिए है ना काफ़ी प्रिटी, तो बहुत सुंदर लग रहा था ये। और इसका भी दुपट्टा बहुत प्रिटी है। तो कुछ सूट्स होते हैं जो आप दुपट्टे की वजह से ही लेते हो और ये सूट उसी में से कुछ था। और ये सूट मुझे बहुत पसंद आया था, पर इसमें ना दाग निकल गया तो उस वजह से हमने ये सूट नहीं लिया। उनके पास होलसेल में और भी दुपट्टे थे, सूट थे, पर ये था कि उसके बाद में लग गई थी भूख और हम लोग बिना लहसुन प्याज का खाना ढूंढते हुए पहुंच गए और वहाँ पे हमने खाया ये छोले भटूरे और साथ में मसाला डोसा। तो ग्यारह तारीख को ही हमने अष्टमी और नवमी दोनों का पूजा किया। तो अष्टमी के दिन हम लोग माता की गोद भरते हैं, जिसको हम खोइचा भरना भी बोलते हैं। तो ये खोइचा भरने की विधि शुरू हो रही है, जिसमें कि सात पान के पत्ते रखे जाते हैं और उसके ऊपर चावल की, ऐसे चावल का ढेर रखा जाता है गोद भरने के लिए। और जो भी चीज़ें हम करेंगे, जो भी चीज़ें हम इसमें डालेंगे, हर एक पान के पत्ते पे डालना है। तो ये है साबुत हल्दी, और साबुत हल्दी जब भी गोद भरते हैं किसी का तो उसमें हल्दी बहुत शुभ माना जाता है, तो ये हल्दी उसमें डाला जा रहा है।
इसमें हम हल्दी, सुपारी, ये देखिए सुपारी हम डाल रहे हैं अभी, लौंग, इलायची, ये सब चीज़ें डालते हैं। बहुत सारी चीज़ें इसमें डलती हैं, तो अभी आप देखते रहिए सब कुछ, आपको सब कुछ यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। और उसमें फिर छुहारे डालते हैं और बताशे डालते हैं, मिठाइयाँ डलती हैं, सिंगार का सामान डलता है।
मैं बोली हूँ ना।
बताशे बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं इसमें डालना, तो बताशे मैंने इसमें चढ़ाए। बहुत सारी चीज़ें इसमें डलेंगी और फिर माता की गोद भरी जाएगी। तो बस इस तरह से सारी चीज़ें रख के इसमें हम कुछ पैसे भी रखते हैं और रख करके उसके बाद में हम इस आरती वारती, धूप दीप जो भी होता है वो सब दिखा देते हैं। और आज तो हद ही हो गया, आज इस दीप से ना एक चीज़ नहीं दो दो चीज़ जल ली। जो साड़ी पहन के मैं पूजा कर रही हूँ <clears throat> वो साड़ी भी जल गई मेरी, और साथ में जो भगवान को मैंने बिठा रखा था, एक्चुअली जगह की कमी पड़ गई थी और दीप को मैंने नीचे रख दिया जिससे कि मेरी साड़ी जल गई। <clears throat> मुझे ध्यान नहीं रहा और मैं पूजा में लगी रही और मुझे पता ही नहीं चला कि कब मेरी साड़ी जल गई। जब मेरे पैरों पे गरम-गरम एहसास हुआ तब मुझे लगा कि अरे मैं तो जल रही हूँ, तब मैंने फटाफट उसको बुझाया। तो खैर कोई अनहैपनिंग नहीं हुआ, थोड़ी सी ही जली। और नई साड़ी थी तो तकलीफ़ तो बहुत हुई क्योंकि साड़ी बहुत प्रिटी, बहुत सुंदर साड़ी थी। ये आप देखेंगे अभी तो मैं जल चुकी हूँ। <laughs> तो बस मैंने अपना पूजा पाठ कंप्लीट किया और उसके बाद में आरती करने के बाद जब मैंने दीप रखने के लिए यहाँ पे जगह बनाया और रखा, तो जिस आसन पे मैंने बिठा रखा है भगवान को, वो आसन भी थोड़ा सा मेल्ट हो गया। तो आज की पूजा थोड़ी इसी तरीके से रही, जलती जलाती हुई सी। ये देखिए जब मैंने यहाँ पे रखा ना तो इससे मेरा आसन हल्का सा मेल्ट हो गया, जबकि मैंने थोड़ी देर के लिए ही रखा था, क्योंकि तब तक मैं ये जो गोद भरने का है ना उसकी पोटली बना लूँ, बस इतने देर के लिए मैंने रखा था। पर जोत लगता है आज बहुत तेज जल रही थी। ये देखिए यहाँ पे अभी आप देख रहे होंगे, और अब जाके मैंने देखा कि मेरी वो भी मेल्ट हो गई है। उसके बाद में मैं आई मंदिर, और मंदिर में आने के बाद में आप लोग भी दर्शन कीजिए माता रानी के, और माता रानी का दर्शन किया, प्लस ये जो मैंने गोद भरा था वो लाके यहाँ पे रखवा दिया माता रानी के पास। तो या तो मैं यहाँ आके भर सकती थी या मैं घर से भर के लाके यहाँ रख दिया। और लोग यहाँ पे ऐसे भरते हैं और ऐसे छोड़ के चले जाते हैं, जो कि ऐसे नहीं करना चाहिए। माता रानी को अगर हम गोद भर रहे हैं तो अच्छे से पोटली बना के उनके पास रखना है। और आप लोग दर्शन कीजिए मंदिर के। ये मंदिर मेरे घर के बिल्कुल पास में ही है, तो वहाँ पे मैं गई थी और वहाँ पे जा कर के मैंने पूरा मंदिर का दर्शन किया था और साथ में मैंने एक आप लोगों के लिए भी शूट कर लिया। मंदिर से आने के बाद में मैंने फिर Bhog बनाना शुरू किया, क्योंकि कन्या भोग लगाना बहुत ज़रूरी है और कन्या भोग लगाए बिना नवरात्र की पूजा समाप्त नहीं होती, कंप्लीट नहीं होती। तो ये मैंने हलवा बनाया और उसके साथ में मैंने थोड़ी सी पनीर की सब्जी बनाई और पूरियाँ बनाई और चने बनाए। तो मेरा चना भीगा नहीं था अच्छे से, तो मतलब गला नहीं था अच्छे से, तो मैंने सोचा चलो पनीर की सब्जी बना लेते हैं और भोग में वो भी चढ़ा देंगे। लेकिन जब जब तक सारा काम कंप्लीट हुआ मेरे चने भी अच्छे से हो गए, गल गए और फिर मेरे चने भी बन गए। तो ये देखिए पूरियाँ कितनी अच्छे से खिल रही हैं। प्रसाद बनाओ ना तो जल्दी मतलब बहुत अच्छी ही बनती है चीज़ें।
तो ये देखिए कितने अच्छे से पूड़ियाँ खिल रही है, इतने कम तेल में दो दो पूड़ियाँ नाच रही हैं। आप देखो, तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा तेल में ही खाना बनाए तभी जा करके कढ़ाई भरेंगे तभी हमारी पूड़ियाँ खिलेंगी, ऐसा नहीं है। पूड़ियाँ ऐसे भी खिल जाती हैं। और ये देखिए चने बनाने के लिए मैंने सूखे मसाले और उसके साथ में साबुत मसाले और उसके साथ में सूखे मसालों को पानी में भिगो के डाला है। इससे क्या होता है ना कि मसाले अच्छे से गल जाते हैं। और मेरे तो घर के पीसे हुए मसाले होते हैं तो मैं पानी में भिगो देती हूँ, तो अगर वो थोड़ा बहुत टाइट रह गया हो तो वो भी अच्छे से गल जाते हैं। और ये देखिए मेरे चने कितने अच्छे से बने हैं, एकदम लिपटे हुए से मसाले में, सूखा सूखा नहीं लगता है। उसके बाद में मैंने तैयारी शुरू कर दी Havan की। Havan किया, नवमी की पूजा की, Havan किया और उसके बाद माता रानी को भोग लगाया, उसके बाद कन्या को। तो ये देखिए Havan के लिए मैंने छोटे वाले Havan कुंड निकाले थे। मुझे लगा था कि छोटा सा Havan करूंगी, लेकिन जब मैंने शुरू किया तो फिर ये बहुत छोटा पड़ना शुरू हो गया था, बट फिर भी किसी तरह से हो गया। और Havan इतना अच्छे से हुआ, एक एक चीज़ें ना बहुत अच्छे से जल गई, कुछ भी नहीं बचा। और ये देखिए ये गोबर के उपले थे, जो गाय के गोबर के उपले होते हैं, ये वो स्पेशली Havan के लिए ही मिलता है, तो ये मंगवाया था और उसके साथ में थोड़ी सी लकड़ियाँ डाली थी। तो Havan सामग्री मेरी इतनी अच्छी बनी थी कि बहुत अच्छे से जल गया। इसमें मैंने सब चीज़ें मिलाने के बाद देसी घी मिलाया था और कपूर मिलाया था, जिसकी वजह से Havan कुंड में जाने के बाद ये बिल्कुल जलना शुरू हो जा रहा था। और ये Havan सामग्री जो है ना, ये मैं यहाँ से नहीं, मैं बिहार से लेके आई हूँ। वहाँ वाले जो होते हैं ना, वो धुआं बहुत कम करते हैं और बहुत अच्छे से जलता है। तो अभी आप देखेंगे कि मेरा Havan कितना बढ़िया से जला है, आगे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ मैंने अपना Havan शुरू कर दिया है।
विश्वम त्वमेश्वरी देवी चराचरस्य स्वाहा।
और ये देखिए पूर्णाहुति के बाद में जब मैंने इसमें पूड़ी, छोले और हलवे का भी भोग लगाया तो, और उसके बाद में हमने आरती किया।
जय अम्बे गौरी मांग सिंदूर विराजत, टीको मृग मद को उज्ज्वल से दो नैना चंद्र बदन ने को। ओम जय अम्बे गौरी।
कनक समान कलेवर रक्तांबर राजे।
तो Havan के बाद आ गई कन्या, और मैं मुझे कन्या तो दो ही मिली, पर उषा उषा की बेटी है तो उसके लिए दो दो उसके लिए भेज दिया और दो ये लोग, तो चार हो गए। और इन्हीं लोगों को और करके मैंने पूरा सात पूरा कर दिया। और सात पूरा करके मैंने अपना आ, कंजक का भोग का मतलब कन्या जमाने का काम पूरा किया, क्योंकि बच्चे मिलते नहीं हैं, बहुत मुश्किल से मिलते हैं। और मेरा थोड़ा लेट हो गया था पूजा में, अष्टमी खोइचा भरना और उसके बाद में फिर नवमी का खाना बनाना, पूजा Havan सब करते करते, और अकेले होना तो बहुत टाइम लग जाता है, तो काफ़ी टाइम हो गया था। तो फिर इस तरीके से करके मैंने अपना कंप्लीट किया कि डबल कर दिया, और किसी को डब जैसे उषा की बेटी को डबल कर दिया, फिर इधर इन लोगों को भी डबल कर करके मैंने अपना सात का पूरा किया। और ये छोटी वाली जो है ना बहुत अच्छी है, मतलब इसको क्या ही बोलूँ मैं, बहुत मन से सब कुछ करवाती है। कुछ भी बोलो ये कर दो, हाँ कर दो, हाँ कर दो। और लास्ट ईयर भी आप लोगों ने देखा होगा इन दोनों को, हमारी बिल्डिंग में ही दोनों रहते हैं। तो ये कंजक आए थे मेरे घर पे, और मैं फिर मैंने इन लोगों को प्रसाद वरसाद खिलाया, दान दक्षिणा जो देना था वो दिया। बच्चों को हमेशा बच्चों वाली चीज़ें ही देनी चाहिए, तो मैंने भी इनको बच्चों वाली चीज़ें ही दी। कुछ चीज़ें जो थी जिसमें <coughs> जो इसमें कवर नहीं है, बहुत ज़्यादा पैसे वैसे मैंने नहीं दिए, क्योंकि बहुत पैसा देना बच्चों को अच्छा नहीं होता है, उनको चीज़ें दे दीजिए। तो मैंने इनको चीज़ें दी और उसके बाद में फिर इन लोगों को भोग कराया, तिलक आरती किया, सब कुछ किया। और ये पैरों में कलर सिर्फ मेरे घर में ही इनके पैरों में लगता है, क्योंकि ये ऑलरेडी दो जगह से होके आ चुके हैं। इवन कि अपने घर में भी इनका हो चुका है, पर वहाँ पे भी इनको महावर नहीं लगा, लेकिन मैंने महावर लगाया, क्योंकि माता रानी को तो महावर लगाते ही है ना, तो इसलिए। <coughs> तो ये देखिए, फिर मैंने जब महावर वगैरह लगा लिया तो पतिदेव ने तिलक किया। ये देखिए पतिदेव यहाँ पे तिलक कर रहे हैं। फिर मैंने मौली धागा वगैरह बांधा और इस तरह से भोग कंप्लीट किया। तो आपको मेरा तीन दिन का ये ब्लॉग कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आज है दशहरा, तो आप सबको दशहरे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता रानी सबको सुख शांति समृद्धि प्रदान करे। ब्लॉग अच्छा लगा है तो ब्लॉग को लाइक शेयर कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जय माता दी आखिरी बार जरूर लिखिएगा कि नवरात्रों के लिए आखिरी बार। और उसके बाद में आप लोग ऐसे ही बने रहिए, देखते रहिए मेरे चैनल को और प्यार देते रहिए। आप लोगों की प्यार की ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है। तो बस आप लोग बने रहिए चैनल के साथ। और ये देखिए यहाँ पे मैं अपने हाथों से खिला रही थी और वो बहुत खुश हो रही थी, बहुत खुश हो रही थी। और मैंने पूछा खाना कैसा बनाया, तो एकदम एक नंबर, <laughs> बहुत बहुत प्यार से बोलती है। तो बस आप लोग आप लोगों को भी माता रानी ब्लेस करे। Thank you so much for watching Rekha ki duniya. जय माता दी, बाय बाय।